इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Azamdeal Kalli Haldi को काली हल्दी, नरकचूर, नारकचूर, नारकचूर, काली हल्दी और हल्दी जेरुम्बेट के नाम से भी जाना जाता है। काली हल्दी का उपयोग पारंपरिक चिकित्सा में किया जाता है और इसके संभावित स्वास्थ्य लाभ हैं। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, सूजन रोधी गुण। पीली हल्दी की तरह काली हल्दी में करक्यूमिन होता है, एक यौगिक जो अपने सूजन रोधी गुणों के लिए जाना जाता है। ये शरीर में सूजन को कम करने में मदद कर सकता है, जो गठिया जैसी स्थितियों के लिए फायदेमंद हो सकता है। दो, एंटीऑक्सीडेंट प्रभाव। काली हल्दी एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है, जो शरीर में हानिकारक मुक्त कणों को बेअसर करने में मदद कर सकती है। यह एंटीऑक्सीडेंट गतिविधि समग्र स्वास्थ्य का समर्थन कर सकती है और पुरानी बीमारियों के जोखिम को कम कर सकती है। तीन, त्वचा का स्वास्थ्य। कुछ पारंपरिक औषधीय पद्धतियां त्वचा संबंधी समस्याओं के लिए काली हल्दी का उपयोग करती हैं। शीर्ष पर उपयोग करने पर यह त्वचा की स्थिति को प्रबंधित करने और स्वस्थ रंगत को बढ़ावा देने में मदद कर सकता है। चार, श्वसन स्वास्थ्य। पारंपरिक चिकित्सा में काली हल्दी का उपयोग अस्थमा और ब्रोंकाइटिस जैसी श्वसन संबंधी बीमारियों के प्रबंधन के लिए किया जाता रहा है। ऐसा माना जाता है कि इसमें ब्रोंकोडायलेटरी गुण होते हैं, जो फेफड़ों में वायु प्रवाह में सुधार कर सकते हैं। पाँच, पाचन स्वास्थ्य। काली हल्दी पाचन में सहायता कर सकती है और पाचन संबंधी परेशानी को कम कर सकती है। छह, रोगाणुरोधी। ऐसा माना जाता है कि इसमें रोगाणुरोधी गुण होते हैं, जिसका अर्थ है कि यह हानिकारक सूक्ष्मजीवों के विकास को रोकने में मदद कर सकता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।